Hello students, today we will discuss reproduction in Volvox. Volvox में जनन। पिछली क्लास में हमने आपको बताया था वॉल्वॉक्स एक सीनोबियल एल्गी है, यानी ये सीनोबियम फॉर्म करती है, जिस कॉलोनी में एक गेंद के समान संरचना बनती है और उसकी पेरीफेरी पर बहुत सारी कोशिकाएँ अरेंज रहती हैं और ये जो कोशिकाएँ होती हैं आपस में साइटोप्लाज्मिक थ्रेड से एक दूसरे से जुड़ी रहती हैं। सीनोबियम में आगे की तरफ वेजिटेटिव सेल्स या सोमेटिक फ्लैजिलेटेड सेल्स होती हैं, जबकि पीछे की तरफ जर्म सेल्स होती हैं जो जनन में भाग लेती हैं। वॉल्वॉक्स में दो तरह का रिप्रोडक्शन पाया जाता है, asexual reproduction and sexual reproduction. Asexual reproduction या अलैंगिक जनन स्प्रिंग या समर सीजन में होता है, यानी बसंत और ग्रीष्म ऋतु में अलैंगिक जनन होता है वॉल्वॉक्स में, जबकि ग्रीष्म ऋतु या समर्स के एंड जब आता है तो इसमें लैंगिक जनन द्वारा रिप्रोडक्शन या लैंगिक विधि द्वारा रिप्रोडक्शन होता है। सीनोबियम की जो पीछे की सेल्स होती हैं वो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स बनाती हैं। तो इसमें रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर के लिए यानी एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए जो स्ट्रक्चर्स, स्ट्रक्चर्स बनते हैं वो गोनिडिया, एंथ्रीडियम और उगोनियम बनते हैं। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाय गोनिडिया, जिसमें कि गोनिडिया डिवाइड होकर के डॉटर कॉलोनी बनाता है, जो गोनी, इसका साइट प्रोटोप्लाज्म होता है वो डिवाइड होकर के डॉटर कॉलोनी बनाता है और ये डॉटर कॉलोनी पेरेंट कॉलोनी से अलग होकर के एक नया सीनोबियम फॉर्म करती है। इसी तरह से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गोनिडियम की जगह पर एंथ्रीडियम, जिसमें एंथ्रोजॉइड्स बनते हैं, और उगोनियम जिसमें एग बनता है, और ये दोनों आपस में फ्यूज होकर के जाइगोट बनाते हैं और ये जाइगोट रेस्टिंग स्टेज में जाता है और फिर डिवाइड होकर के गैमेट्स बना के नई कॉलोनीज फॉर्म करता है। तो इस तरह से पूरा एक लाइफ साइकिल इसकी चलती है। यहाँ हम asexual reproduction and sexual reproduction को डिस्कस करेंगे आगे की स्लाइड्स में। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गोनिडिया फॉर्म, फॉर्म होता है। तो गोनिडिया या गोनिडियम क्या होता है? सीनोबियम के पीछे की जो जर्म सेल्स होती हैं उनमें से कुछ कोशिकाएँ अन्य कोशिकाओं की तुलना में आकार में बड़ी हो जाती हैं और इनका साइज बड़ा हो जाता है, जिन्हें गोनिडियम कहते हैं। ये गोनिडियम दूसरी सेल से साइटोप्लाज्मिक थ्रेड द्वारा जुड़ी रहती हैं। इसका न्यूक्लियस बहुत क्लियर हो जाता है, कोशिका द्रव या साइटोप्लाज्म बहुत डेंस हो जाता है, यानी सघन इसका साइटोप्लाज्म हो जाता है। गोनिडियम में आई स्पॉट यानी दृग बिंदु एंड फ्लैजिला एब्सेंट होते हैं।
इस गोनिडियम का प्रोटोप्लाज्म डिवाइड होकर के डॉटर कॉलोनी बनाता है। तो डॉटर कॉलोनी बनने के लिए सबसे पहले इसका जीवद्रव्य तीन लॉन्गिट्यूडिनल डिविजन्स द्वारा डिवाइड होता है, यानी अनुदैर्ध्य विभाजन होते हैं, जिससे कि आठ सेल्स बन जाती हैं। ये आठ जो सेल्स बनती हैं ये एक कर्व्ड प्लेट पर व्यवस्थित रहती हैं और इसमें फिर अगेन एक लॉन्गिट्यूडिनल डिवीज़न होता है जिससे आठ से सोलह कोशिकाएँ बन जाती हैं। ये सिक्सटीन सेल्स एक खोखले गोले में अरेंज हो जाती हैं, एक स्फेयर पे अरेंज रहती हैं और इसकी पेरीफेरी की तरफ यानी एंटीरियर पॉइंट पर एक ओपनिंग होती है जिसे फाइलोपोर कहते हैं और ये फाइलोपोर का जो ओपनिंग होती है ये सीनोबियम की पेरीफेरी को फेस करते हुए होती है। इन सिक्सटीन कोशिकाओं में बार-बार डिवीज़न होते हैं। जैसा कि हमने आपको पिछली क्लास में बताया कि सीनोबियम में जो, अ, कोशिकाएँ होती हैं वो पाँच सौ से लेकर साठ हज़ार तक होती हैं। तो इनमें स्पीसीज़ पर डिपेंड करता है कि जो फाइव हंड्रेड अगर कोशिकाएँ हैं या सिक्सटी थाउजेंड तक इसमें कोशिकाएँ डिवाइड होकर के बन जाती हैं। तो सामान्यतः ह-, हर जो स्पीसीज़ में एक निश्चित संख्या में कोशिकाओं का निर्माण होने के बाद उनमें डिवीजन ख़त्म हो जाता है या डिवाइड होना वो ख़त्म कर देती है, समाप्त कर देती है और उनमें आगे डिवीजन नहीं होता है और एक निश्चित संख्या में कोशिकाएँ इसमें इस पेरीफेरी पर अरेंज हो जाती हैं। इन ये जो पेरीफेरी पर जो कोशिकाएँ जमा हैं इनका जो आगे वाला पॉइंटेड सिरा होता है वो केंद्रक की तरफ होता है, अंदर की तरफ फेस किए हुए होता है। जबकि आपको हमने पिछली क्लास में बताया कि जो पॉइंटेड पार्ट होता है वो पेरीफेरी की तरफ होता है, लेकिन यहाँ इस स्फेयर में जो सेल्स बनती हैं उनका पॉइंटेड पार्ट अंदर की तरफ होता है, सेंटर की तरफ, और चौड़ा भाग इसकी पेरीफेरी या इस स्फेयर के पेरीफेरी या परिधि की तरफ फेस किए हुए होता है। इन कोशिकाओं में ओरिएंटेशन शुरू होता है और इन ओरिएंटेशन के शुरू होने के साथ-साथ इनका जो पीछे का पार्ट होता है ये अंदर की ओर धकेल दिया जाता है, यानी धीरे-धीरे अंदर इसमें धकेलता जाता है, कौन अंदर की तरफ सरकता जाता है जो पीछे का पोर्शन होता है। और ये जब पूरा अंदर जाता है तो ये सेल्स नीचे आ जाती हैं और पूरी तरह से ये, अ, इन्वर्जन इसका हो जाता है, पूरा ये बाहर की तरफ आ जाती है। तो ये बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में हो जाती है। जो पॉइंटेड पार्ट होता है वो बाहर आ जाता है और जो चौड़ा वाला कोशिकाओं का पोर्शन होता है वो सेंटर की तरफ फेस करता है। तो बिल्कुल उल्टा, यानी जो पाइलोफोर, अ, फाइलोपोर ऊपर की तरफ था, परि, अ, पेरीफेरी को फेस कर रहा था वो अब सेंटर में आ जाता है और पूरा ये उल्टी हो जाती हैं कोशिकाएं, प्रतिलोमन इनमें हो जाता है। प्रतिलोमित होकर के इनका पॉइंटेड पार्ट पेरीफेरी की तरफ चला जाता है और जो इनका चौड़ा वाला पार्ट होता है कोशिकाओं का वो सेंटर की तरफ आ जाता है। तो इस जो प्रक्रिया है इसको इन्वर्जन या प्रतिलोमन कहते हैं। और इसके आखिर में जो कोशिकाओं का आगे वाला जो पार्ट होता है वो अब पेरीफेरी की तरफ और जो चौड़ा वाला पार्ट होता है वो सेंटर की तरफ चला जाता है और सिनोबियम की परिधि की ओर इसका पॉइंटेड पार्ट होता है। इस प्रक्रिया में, प्रतिलोमन की प्रक्रिया में जो डॉटर सेल की सभी जो कोशिकाएं होती हैं वो नग्न होती हैं। इसके पश्चात वे कशाभिकाएँ और जिलेटिन आवरण बनाती हैं बाद में, क्योंकि पहले इसमें जिलेटिन आवरण और कशाभिकाएँ नहीं बनती हैं, लेकिन धीरे-धीरे इन कोशिकाओं में कशाभिकाएँ बनती हैं और ये अपने आसपास जिलेटिन का स्रावण कर लेती हैं। इस प्रकार प्रत्येक जो गोनिडियम की कोशिका भित्ति के अंदर एक डॉटर कॉलोनी फॉर्म हो जाती है, जो पेरेंटल सिनोबियम के भीतर एक साथ बहुत सारे गोनिडियम बनते हैं। पेरीफे जो सिनोबियम का पश्च भाग होता है उसमें बहुत सारे गोनिडियम बनते हैं, यानी बहुत सारी विशेष कोशिकाएं बनती हैं जो गोनिडिया बनाती हैं। तो इस तरह से जो पेरेंट कॉलोनी होती है, यानी जो पेरेंट कॉलोनी होती है उसमें एक से अधिक संख्या में डॉटर सिनोबियम बन जाते हैं और ये सब जो कोशिकाएं होती हैं ये साइटोप्लाज्मिक थ्रेड से जुड़ी हुई रहती हैं और ये जो डॉटर कॉलोनी है ये पेरेंट सेल से अलग होकर के एक नया सिनोबियम फॉर्म किए होती हैं। तो इस तरह से इसमें अलैंगिक जनन पाया जाता है। अनेक जो दूसरी स्पीसीज़ में इनका जो रिलीज़ होता है डॉटर कॉलोनी का वो पेरेंट जो सिनोबियम होता है इसके नष्ट होने के कारण होता है। तो इस ये डॉटर कॉलोनीज इसमें जब पेरेंट सिनोबियम नष्ट हो जाता है तो ये डॉटर कॉलोनी रिलीज हो जाती है। For example aureus, Volvox aureus में, जबकि वॉल्वॉक्स अफ्रीकेंस और वॉल्वॉक्स कॉर्ट्री में एक जो पेरेंट सिनोबियम में ही दो से चार पीढ़ियाँ निकाल दी जाती हैं। तो ये इस तरह से अलैंगिक जनन में गोनिडिया डॉटर कॉलोनीज फॉर्म करते हैं और पेरेंट जो सिनोबियम होता है उससे अलग होकर एक नया सिनोबियम फॉर्म कर लेते हैं। तो this is the process of asexual reproduction, अलैंगिक जनन। Next is सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो कि ग्रीष्म ऋतु के अंत में शुरू होता है, इसमें लैंगिक जनन में ग्रोइंग सीजन की समाप्ति पर होता है और वॉल्वॉक्स में ये ऊगेमस टाइप का होता है। ऊगेमस टाइप का मतलब जिसमें जो मेल गैमिट होता है वो छोटा होता है, फ्लैजिलेटेड होता है, जबकि फीमेल मोटाइल होता है यानी, और जो फीमेल गैमिट होता है यानी एग होता है वो साइज़ में बड़ा होता है और नॉन मोटाइल होता है, अचल होता है। तो इसमें विषम युग्मकी प्रकार का वॉल्वॉक्स में अलैंगिक जनन पाया जाता है। वॉल्वॉक्स की कुछ जो स्पीसीज स्पीसीज होती हैं वो डायोशियस होती हैं, यानी एक लिंगाश्री होती हैं, यानी अलग-अलग उसमें थैलस पे अलग-अलग रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स बनते हैं। मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन एक थैलस पर और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन दूसरे थैलस पर बनता है। और कुछ जो स्पीसीज होती हैं वॉल्वॉक्स की वो उभयलिंगाश्री या मोनोशियस होती हैं, फॉर एग्जांपल वॉल्वॉक्स ग्लोबेटर। तो जो उभयलिंगाश्री होती हैं वो प्रोटेंड्रस होती हैं, यानी उसमें एंथ्रीडियम का डेवलपमेंट उगोनियम के डेवलपमेंट से पहले होता है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो जनन करने वाली सेल्स होती हैं वो सीनोबियम के पीछे की तरफ होंगी, जैसा कि हमने आपको बताया सीनोबियम की जो पीछे वाला पार्ट होता है उसमें जर्म सेल्स होती हैं। तो इसमें जो लैंगिक जनन करने वाली कोशिकाएं होती हैं वो एंथ्रीडियम फॉर्म करती हैं, जिसे पुंधानी कहते हैं, जिसके अंदर एंथ्रोजॉइड फॉर्म होते हैं, और कुछ कोशिकाएं ऊगोनियम फॉर्म करती हैं जिसमें एग का डेवलपमेंट होता है। तो एंथ्रीडियम का जो डेवलपमेंट होता है, एंथ्रीडियम के डेवलपमेंट होने पर जो सेल एंथ्रीडियम बनाती है वो दूसरी सेल से साइज में बड़ी हो जाती है और इसमें फ्लैजिला एब्सेंट होते हैं, धीरे-धीरे रिड्यूस हो जाते हैं। परंतु ये दूसरी जो साइटोप्लाज्म सेल से साइटोप्लाज्मिक थ्रेड्स द्वारा जुड़ी रहती हैं अपने सम, जो पास की कोशिकाएं होती हैं उनसे। एंथ्रीडियम का जो प्रोटोप्लाज्म होता है उसमें लगातार डिवीज़न होते हैं और लगातार डिवीज़न होने से इसमें 16 से लेकर पाँच, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व तक की छोटी-छोटी रॉड शेप्ड सेल्स बन जाती हैं। इन सेल्स का फिर ट्रांसफॉर्मेशन होता है और ये सेल्स मेल रिप्रोडक्टिव सेल्स कहलाती हैं, यानी जिनसे एंथ्रोजॉइड फॉर्म होते हैं। जो एंथ्रोजॉइड बनते हैं वो स्पिंडल शेप्ड बाइफ्लैजिलेटेड होते हैं, यानी तुर्क रूपी द्विकशाभिका युक्त पुमणु बनते हैं, एंथ्रोजॉइड्स बनते हैं, यानी मेल गैमेट्स बनते हैं। और कुछ जो स्पीसीज होती हैं उसमें एंथ्रोजॉइड्स एक ग्रुप में या पुंज के रूप में समूह में पाए जाते हैं और इनका जो रिलीज होता है वो भी समूह में होता है।
ये एक खोखले स्फेयर के रूप में एंथ्रोजॉइड्स अरेंज होते हैं और एक जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो डॉटर कॉलोनी बनती है उसकी तरह ही इसमें भी एक इन्वर्जन होता है। पहले ये आप देखिए इसमें जो ओपनिंग है वो पेरिफेरी की तरफ है और इसमें फिर इन्वर्जन जब होता है तो ये नुकीला जो पार्ट होता है वो पेरीफेरी की तरफ चला जाता है और उन पे फ्लैजिला फॉर्म हो जाते हैं और ये एंथ्रोजॉइड फॉर्म करते हैं। इस तरह से जो एंथ्रोजॉइड्स अरेंज होते हैं ये अलग होकर के जब इससे रिलीज़ होते हैं तो ये उगोनिया में एंटर करके इस एग से फ्यूज़ होकर के जाइगोट फॉर्म करते हैं। तो जो आर्किगोनिया है वो किस तरह फॉर्म होती है? सिनोबियम में जो आर्किगोनिया या उगोनिया में विकसित होने वाली जो कोशिकाएँ होती हैं उनमें डिफ्रेंसिएशन हो जाता है, यानी वो अन्य कोशिकाओं से अलग दिखाई देती है, साइज में बड़ी हो जाती है। इसका जो आ, इसी तरह से जिस तरह से एंथ्रीडियम बनती है उसी तरह से उगोनियम बनता है, लेकिन एंथ्रीडियम का जो प्रोटोप्लाज्म था वो डिवाइड होता है, लेकिन उगोनियम का प्रोटोप्लाज्म डिवाइड नहीं होता है और ये दूसरी जो कोशिकाएँ होती होती हैं उनसे आकार में बहुत अधिक बड़ा हो जाती है या बड़ी हो जाती है। इसमें फ्लास्क शेप इसका हो जाता है कुछ समय बाद, ये एक फ्लास्क के रूप में नज़र आती है और इस सेल का पूरा जो प्रोटोप्लाज्म होता है वो एक अकशाभिक नॉन फ्लैजिलेटेड ग्रीन गोलाकार एग फॉर्म कर लेता है और इस एग में एक बड़ा न्यूक्लियस और क्लोरोप्लास्ट एंड स्टोर फूड बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। ये एंथ्रोजॉइड्स जब एंथ्रीडियम से रिलीज होते हैं तो ये इस फ्लास्क शेप उगोनियम में एंटर कर जाते हैं और बहुत सारे एंथ्रोजॉइड रिलीज होते हैं, लेकिन एक ही एंथ्रोजॉइड इसमें एंटर करता है और ये एंथ्रोजॉइड इस एग के साथ फ्यूज़ होकर के जाइगोट बनाता है। तो एंथ्री एंथ्रीडियम में जो एंथ्रोजॉइड्स बनते हैं वो भी हैप्लॉइड होते हैं, अगुणित होते हैं और जो ओवा बनता है, जो एग बनता है वो भी अगुणित होता है और दोनों आपस में फ्यूज़ होकर के एक द्विगुणित जाइगोट फॉर्म करते हैं। ये जो जाइगोट बनता है ये फर्टिलाइजेशन फर्टिलाइजेशन के वक्त जो एंथ्रोजॉइड और एग आपस में फ्यूज़ होते हैं और जाइगोट फॉर्म करते हैं और जाइगोट अपने चारों तरफ एक मोटी ट्राई लेयर, तीन स्तरीय एक परत बना लेता है जो चिकनी भी हो सकती है और स्पाइनी भी हो सकती है। कुछ स्पीसीज फॉर एग्जांपल वॉल्वॉक्स ग्लोबेटर में ये स्मूथ होती है, जबकि वॉल्वॉक्स स्पर्मेटो स्फेरा में ये थोड़ी स्पाइनी होती है। तो इस जाइगोट में जो वॉल होती है जाइगोट की, उनमें हिमेटोक्रोम पिगमेंट पाया जाता है, जिसकी वजह से इस ये लाल दिखाई देता है और एक बहुत लंबे समय तक सुप्त अवस्था में पड़ा रहता है जाइगोट। और ये सुप्त जो जाइगोट होता है इसका रिलीज इस पूरे जो सिनोबियम होता है उसके विघटन के बाद होता है और ये जाइगोट बाहर निकल जाता है और ये कई वर्षों तक वायबल रहता है। फिर इसमें जर्मिनेशन होता है जाइगोट में कि किस तरह से जाइगोट जर्मिनेट होता है और डिवाइड होकर के हैप्लॉइड कंडीशन में आता है। तो जब फेवरेबल कंडीशंस आती हैं तो जाइगोट में जर्मिनेशन शुरू हो जाता है और जर्मिनेशन के वक्त इसका जो डिप्लॉइड न्यूक्लियस होता है उसमें रिडक्शन डिवीज़न या मियोसिस डिवीज़न होता है, जिससे एक न्यूक्लियस से चार फोर सेल बन जाती हैं। हैप्लॉइड स्टेज में ये आ जाता है। ये डिप्लॉइड है, टू एन होता है और जब मियोसिस होता है तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हाफ होकर के फोर सेल्स बनती हैं जो कि अगुणित होती हैं। युग्मनज का जो एक्सोस्पोर और मीजोस्पोर होते हैं वो फट जाते हैं क्योंकि त्रिस्तरीय होती है, एक्सोस्पोरियम, मीजोस्पोरियम एंड एंडोस्पोरियम। तो एक्सोस्पोर और मीजोस्पोर फट जाते हैं और जो एंडोस्पोर होता है वो एक वेसिकल के रूप में बाहर निकल आता है और युग्मनज का जो प्रोटोप्लाज्म होता है वो उसमें स्थानांतरित हो जाता है। वॉल्वॉक्स की अलग-अलग जातियों में जो युग्मनज होता है उससे जो सिनोबियम बनता है वो अलग-अलग तरह का होता है। तो अलग ये स्पीसीज पे डिफर करता है। तो ये बार-बार डिवाइड होती हैं और डिवाइड होकर के ये सिनोबियम फॉर्म कर लेती हैं। तो इस तरह से हैप्लॉइड कंडीशन से द्विगुणित संरचना और द्विगुणित संरचना से वापस अगुणित संरचना बन जाती है। तो इस तरह से ये बार-बार डिवाइड होकर के 500 से कई हज़ार तक इसमें कोशिकाएं बन जाती हैं जो कि एक होलोस्फेयर में व्यवस्थित रहती हैं। और ये अलैंगिक जो डॉटर कॉलोनी के समान ही इसमें प्रतिलोमन होता है अगेन, और ये अरेंज हो जाती हैं पेरीफेरी की तरफ फ्लैजिलेटेड सेल्स। तो इस तरह से इसमें एसेक्सुअल एंड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है और जाइगोट का जर्मिनेशन होकर अगेन एक नई सिनोबियम फॉर्म हो जाती है। तो इसमें वॉल्वॉक्स की जो लाइफ साइकिल होती है वो हैप्लॉन्टिक होती है। हैप्लॉन्टिक मतलब जिसमें अगुणित अवस्था ज़्यादा पाई जाती है, अगुणित अवस्था होती है वो लंबे समय तक होती है। तो इसमें आपने देखा कि सबसे पहले वॉल्वॉक्स, वॉल्वॉक्स में बाय एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो गोनिडिया फॉर्म होते हैं और गोनिडिया से डॉटर कॉलोनी बनती है और daughter colonies means again Volvox form करती हैं।
वॉल्वॉक्स अगुणित शैवाल है, तो इसमें अगुणित शैवाल के थैलस पर एंथ्रीडियम बनता है और उगोनियम बनता है। एंथ्रीडियम में हैप्लॉइड एंथ्रोजॉइड्स बनते हैं, अगुणित पुमणु बनते हैं, एंड उगोनियम में हैप्लॉइड एग बनता है और दोनों आपस में फर्टिलाइज होकर के द्विगुणित जाइगोट बनाते हैं और जाइगोट में अर्धसूत्री विभाजन होने से वापस चल बीजाणु जो बनते हैं वो अगेन हैप्लॉइड होते हैं और ये बीजाणु एक सीनोबियम फॉर्म करते हैं बार बार डिवाइड होकर के। तो इस तरह से सिर्फ जाइगोट है जो कि एक डिप्लॉइड कंडीशन है, इसलिए इसको अगुणित के या हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल वॉल्वॉक्स की कहा जाता है। तो वॉल्वॉक्स की जो लाइफ साइकिल होती है वो हैप्लॉन्टिक होती है। तो this is the reproduction in Volvox. Thank you.